Talvarbaji. Talvarbaji जो एक योद्धा कला है जिसे भारतीय सांस्कृतिक धरोहर का हिस्सा माना गया है। प्रारंभिक समय में talvarbaji का उपयोग युद्ध कला में हुआ करता था, लेकिन बाद में इसे एक कला के रूप में विकसित किया गया। talvarbaji का महत्व न केवल शारीरिक रूप से है बल्कि मानसिक और आध्यात्मिक दृष्टि से भी है। यह एक ऐसी कला है जो मानव सहयोग का मार्ग दिखाती है और आत्मविश्वास को बढ़ावा देती है। आज मैं आपको talvarbaji का महत्व समझाने वाला हूं, क्योंकि इस चैनल पर तलवार को शुरू से लेकर एक बेहतरीन तरीके से कैसे घुमाया जा सकता है उसकी videos step by step upload करने वाले हैं। तो अगर आप तलवार को कहीं पर भी रख देते हो तो इसमें तलवार का अपमान होता है, और खासकर hindu धर्म में। तो आज मैं आपको तलवार का महत्व समझाने वाला हूं। तो hindu धर्म में तलवार का एक अलग ही महत्व है। तलवार जिसमें माँ भवानी का वास होता है, जो माँ शक्ति और कुलदेवी का स्वरूप है। तलवार को लेकर कई सारी बातें और परंपराएं hindu धर्म में युगों युगों से चली आ रही है। तलवार के मुख में माँ कुलदेवी का निवास होता है। तलवार के स्वरूप में साक्षात माँ जगदम्बा हिंदुओं के साथ रहती है। मैंने कई सारे राजाओं, महाराजाओं और thakor ओं की तस्वीर देखी है, लेकिन किसी में भी तलवार को जूते की नोक पर रखकर फोटो खिंचवाते नहीं देखा है। लेकिन कुछ नए नवेले hindu युवा तलवार के साथ ऐसी फोटो खींचकर माँ भवानी का अपमान करते हैं। ये युवा उस तलवार का अपमान करते हैं जिसकी हर साल दशहरे पर पूजा की जाती है। ये युवा उस तलवार का अपमान करते हैं जिसकी हर साल नवरात्रि में पूजा की जाती है। ये युवा उस तलवार का अपमान करते हैं जिसको हर शुभ अशुभ काम में साथ में रखा जाता है। जिस तलवार से हमने इतिहास रचा है, इसी तलवार को हम अपमानित करें यह कदापि ठीक नहीं है। अज्ञानता स्वरूप भवानी स्वरूप तलवार का अपमान बंद होना चाहिए। जिसकी भी ऐसी तस्वीर दिखे उसे टोकना चाहिए। जब भी आप तलवार की प्रैक्टिस करते हो तो आपको सबसे पहले तलवार को प्रणाम करना है, इसके बाद ही आपको तलवार की प्रैक्टिस करनी है। इसके बाद ट्रेनिंग के दौरान तलवार को कहीं पर भी ऐसे नहीं रख देना है, आपको सही जगह पर रखना है। Talvarbaji सीरीज का ये पहला वीडियो है जिसमें मैंने आपको बताया कि तलवार का मान क्यों रखना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता जी।